दोस्तों, आप चित्र में देख सकते हैं गेहूं है। यह गेहूं की एक नई प्रजाति है जिसे अभी हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि आई सी ए आर ने विकसित किया है। इसका नाम है एच डी तैंतीस पचासी यानी कि HD3385। यह मौसम में बदलाव और बढ़ती गर्मी के कारण उत्पन्न होने वाली चुनौतियों का सामना कर सकती है। इससे पहले हम आप टॉपिक पर चलते हैं, लेकिन हमारा एक पिछला क्वेश्चन है, पिछले क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा जादुई पिटारा क्या है? इसका सही आंसर आप लोग को कमेंट में देना था पिछले वीडियो में, तो इसका सही आंसर होगा खेल आधारित शिक्षण सामग्री। चलिए अपने टॉपिक चलते हैं। HD3385, देखो HD3385 एक गेहूं की एक किस्म है, एक नई किस्म है, एक नई प्रजाति है जिसको अभी हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने इसको विकसित किया है। यह मौसम में बदलाव और बढ़ती गर्मी के कारण उत्पन्न होने वाली चुनौतियों को सामना कर सकती है या गर्मी के प्रकोप से बची रह सकती है और इसकी फसल को मार्च खत्म होने से पहले काटा जा सकता है। केंद्र ने यानी कि केंद्र सरकार ने तापमान में वृद्धि से उत्पन्न स्थिति और वर्तमान गेहूं की फसल पर इसके प्रभाव की निगरानी के लिए हाल ही में एक समिति गठित करने की घोषणा किया था। देखो, इस नई किस्म का नाम जैसा कि आप लोग को पता है 3385 है। भारत में गेहूं दूसरी सबसे महत्वपूर्ण अनाज है। तो पहली कौन सी है? पहली तो चावल होगी। फिर रबी फसल की इस रबी फसल के अंतर्गत इसकी बुआई होती है। इसका जो टेम्परेचर होता है 10 से 15 डिग्री सेल्सियस होता है, जो कि बुआई के समय होता है। और जब फसल ये पकता है और कटता है तो 21 से 26 डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है। वहीं वर्षा जो है, वर्षा 75 से 100 सेंटीमीटर होती है। और मिट्टी जो होती है गंगा सतलज मैदान या फिर इसको हम जलोढ़ मिट्टी भी कह सकते हैं या फिर दक्कन की काली मिट्टी। गेहूं के उत्पादन में चीन प्रथम स्थान पर है, दूसरे स्थान पर भारत है। हम हम चर्चा करेंगे यहाँ पर HD3385। देखो HD3385 क्या है? आई ए आर आई के वैज्ञानिकों ने माइल्ड वर्नलाइजेशन रिक्वायरमेंट का उपयोग कर गेहूं की एक नई किस्म तैयार की है। इस किस्म को फ्लावरिंग के पहले एक निश्चित समय तक कम तापमान अवधि की ज़रूरत है। इस किस्म की 20 से 25 अक्टूबर को बुआई करने के बाद बाली निकलने की प्रक्रिया 100 से 100 दिन बाद होती है। उसके बाद परागण यानी कि पॉलिनेशन में 4-5 दिन लगते हैं, जिसके चलते बाली निकलने से दाना बनने और उसके सख्त होने की प्रक्रिया के लिए पौधे को फरवरी में पूरा समय मिलता है। इस प्रक्रिया के दौरान 30 से 40 दिन की अवधि में तापमान 30 डिग्री के आसपास ही रहना चाहिए। इस दौरान पौधे के तने और पत्तियों के जरिए मिलने वाले न्यूट्रिएंट का उपयोग बाली में दाना भरने और उसके सख्त होने में होता है। आई ए आर आई की गेहूं की जल्दी बोई जाने वाली इस किस्म को या इस किस्म में पौधे को विकसित करने का पूरा समय मिलता है और इसका तना अधिक मजबूत होता है।
पहले बुआई के बावजूद इस नई किस्म में बाली जल्दी नहीं निकलती है, जो इसके पौधे को महत्वपूर्ण बनाती है, जो इसके पौधे को मजबूत बनाती है और इसके चलते इसके दाने भी अधिक वजन रखते हैं। साथ ही यह गर्मी को भी बर्दाश्त करने में सक्षम है। तो इससे पहले आपको बता दें कि जो गेहूं की तीन उत्पादकता यानी कि तीन प्रकार के नए किस्म की नई किस्म की खोज किया या फिर विकसित किया गया था, इसमें था H D C A C S W eighteen, जिसे 2016 में आधिकारिक रूप से रिलीज और नोटिफाइड किया गया था। वहीं दूसरी किस्म थी एच डी चौंतीस दस, जिसे 2022 में रिलीज किया गया, और तीसरी किस्म है एच डी तैंतीस पचासी, जो सबसे अधिक कामयाब दिखती है। चलिए हम आज का प्रश्न भी देख लेते हैं। हमारा जो प्रश्न है, हमारा प्रश्न है कि हाल ही में खबरों में रहा एच डी तैंतीस पचासी क्या है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, धान की प्रजाति, अमरूद की प्रजाति, मक्के की प्रजाति या फिर गेहूं की प्रजाति। इसका सही आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए।